हो गया खाम, अब हाती के आता ही मैं उसे जाल में फसा के पकड़ लूँगा बचाओ अब आया ना हाती जाल के नीचे अप्पू शिकारी के जाल में फस चुका था शिकारी उसे चुप के देख ही रहा था तभी अप्पू की आवाज सुनकर रानी चीटी वहां आती है और उसकी नजर शिकारी पर पड़ती है अप्पू को फसा हुआ देख उसको दया आ गई रानी चीटी ने अप्पू की मदद करने की सोची रानी चीटी अप्पू के पास जाती है अप्पू, मेरे दोस्त, तुम घवराओ मत, मैं आ गई हूँ, मैं तुम्हारी मदद करूँगी, और तुम्हें यहाँ से निकाल लूँगी